हेलो दोस्तों, स्वागत है मेरे cook with Riku के चैनल में। आज मैं आपको idli की रेसिपी बनाना सिखाऊँगी। इसके लिए मैंने तीन कटोरी चावल लिया है और एक कटोरी उड़द दाल लिया है। तीन कटोरी चावल और एक कटोरी उड़द दाल, और इसमें हम थोड़ा सा तीन से चार चम्मच मेथी के दाने मिलाएँगे और इनको हम अलग-अलग सात से आठ घंटे के लिए भीगने के लिए रख देंगे। और जब ये अच्छी तरह से भीग जाए तब हम मिक्सर ग्राइंडर में इसका एक अच्छा सा पेस्ट बना लेंगे और पेस्ट बनाने के बाद दोनों को हम मिला देंगे। और जब हम उड़द दाल को पीसेंगे तब हम पीसने के लिए जिस पानी में हमने भिगाया था उसी पानी का थोड़ा-थोड़ा हमें प्रयोग करना है। देखिए, सात से आठ घंटे पीसने के बाद इस बैटर को भी हम सात से आठ घंटे के लिए फर्मेंट होने के लिए रख देंगे। सात से आठ घंटे हो गए हैं, अब हम इसमें नमक मिलाएंगे। दोस्तों, आपको ये याद रखना है, नमक हमें पहले नहीं मिलाना है, फर्मेंट होने के बाद ही इसमें मिलाना है। उसके बाद एक idli का स्टैंड लेंगे और उसको तेल की सहायता से हम इसको इस तरह से ग्रीस करेंगे। आप ब्रश से भी इसको ग्रीस कर सकते हैं। और जो बैटर हमने बनाया था उसको हम इस स्टैंड में भर देंगे। इस तरह से एक एक करके हम रख देंगे और पूरे ऊपर तक नहीं भरना है क्योंकि ये थोड़ी सी फूलेंगी। और उसके बाद एक हम idli का स्टैंड लेंगे। देखिए, मैंने सारे बैटर इस स्टैंड में रख दिए हैं और एक idli का स्टैंड लेंगे हम और उसको एक उबाल आने तक थोड़ा सा हम वेट करेंगे। जब पानी अच्छी तरह से उबल जाए तब हम इस स्टैंड को इस idli के बर्तन में हम एक के ऊपर रखेंगे और 10 से 15 मिनट तक इसको स्टीम करेंगे। आपके पास अगर प्रेशर कुकर है तब आप उसका भी प्रयोग कर सकते हैं। इस तरह से हम 10 से 15 मिनट तक इसको स्टीम करेंगे। और शुरू में हमें गैस के फ्लेम को हाई रखना है। उसके बाद जब ये सीटी आने लगे, आवाज़ आने लगे, तब हमें गैस के फ्लेम को मध्यम कर देना है, मीडियम आंच में कर देना है। देखिए, इसमें आवाज़ आ रही है, इसमें धुआं निकलना शुरू हो गया है। अब गैस के फ्लेम को हम एकदम मीडियम कर देंगे। 10 से 15 मिनट हो गए हैं और 2 मिनट हम इसको ठंडा होने के लिए रखेंगे। जब ये अच्छी तरह से ठंडे हो जाए तो हम नाइफ़ की सहायता से इसको देखेंगे कि नाइफ़ में ये लग तो नहीं रही है। अगर ये साफ़ अच्छी तरह से निकल आए उसका मतलब है कि हमारी idli अच्छी तरह से पक चुकी है। इस तरह से उसके बाद हम एक नाइफ़ की सहायता से चारों तरफ इसको इस तरह से हम इस तरह से चीरे लगाएंगे ताकि ये आसानी से निकल आए। देखिए कितनी आसानी से ये निकल गई है। इसी तरह से हम और सारे इडलियों को भी इस तरह से किनारे से हम चीरे लगाएंगे और इस तरह से हम इसको निकाल देंगे। देखिए इसको, क्योंकि हमने ग्रीस अच्छी तरह से किया था तो ये आराम से आसानी से निकल जाएगी। ये बहुत ही स्पंजी, बहुत ही मुलायम बनी है। देखिए आप इसका मज़ा ले सकते हैं। मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें।